नमस्कार, Divya Astro चैनल से 26 दिसंबर 2019 की सुबह साल का आखिरी सुर्य ग्रहण होगा। यह ग्रहण एशिया के कुछ देश जैसे अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के साथ साथ भारत में भी दिखाई देने वाला है। भारत में यह मुंबई, बेंगलोर, दिल्ली, चेन्नई, मैसूर, कन्याकुमारी जैसे कई स्थानों पर दिखाई देगा। यह साल का आखिरी सुर्य ग्रहण है और यह ग्रहण की स्थिति वर्ष उन्नीस सौ बासठ के समय हुए सुर्य ग्रहण के जैसी है। उन्नीस सौ बासठ में सात ग्रह एक साथ थे, तब यह सुर्य ग्रहण हुआ था। इस बार लगने वाले सुर्य ग्रहण में छह ग्रह एक साथ हैं। वो ग्रह है सूर्य के साथ साथ चंद्रमा, शनि, बुध, बृहस्पति और केतु। इन छह ग्रहों के एक साथ होने से यह ग्रहण लंबे समय तक रहेगा और यह सभी ग्रह धनु राशि में एक साथ रहने वाले हैं। सुर्य ग्रहण सुबह आठ बजकर सत्रह मिनट से दस बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। इसकी अवधि लगभग तीन घंटे की होगी। अलग-अलग स्थानों पर सुर्य ग्रहण की अवधि में अंतर भी हो सकता है। 26 दिसंबर को पौष मास की अमावस्या तिथि एवं गुरुवार का दिन है। इस संयोग से इन ग्रहों की अशुभ स्थिति का प्रभाव कम हो जाता है। 26 दिसंबर को वलयाकार सुर्य ग्रहण लगने वाला है। इस सुर्य ग्रहण से कई राशियों पर कई तरह के प्रभाव पड़ेंगे। तो आइए अब हम जानते हैं कि इस सुर्य ग्रहण से किन-किन राशियों पर अशुभ प्रभाव पड़ने वाला है और किन-किन राशियों पर शुभ प्रभाव पड़ेगा। यह सुर्य ग्रहण मेष, वृषभ, मिथुन, सिंह, कन्या, वृश्चिक व धनु राशि के लिए अशुभ फल देने वाला है, परंतु कर्क, तुला, कुंभ व मीन राशि के लिए यह सुर्य ग्रहण शुभ फलदायी है। अब हम इन्हीं राशियों पर पड़ने वाले सुर्य ग्रहण के प्रभाव के बारे में विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम लेते हैं मेष राशि को। मेष राशि के जातकों के भाग्योदय में कमी आ सकती है व समय के प्रबंधन की समस्याएं से उन्हें कई प्रकार की बाधाएं उत्पन्न होगी। मानसिक व आर्थिक तनाव भी रह सकता है, परंतु अपनों का एवं परिजनों का सकारात्मक सहयोग रहेगा। वृषभ राशि, इस राशि के जातकों को अत्यंत सावधानी रखने की आवश्यकता है। विशेषकर वाहन से व किसी भी प्रकार के वाद विवाद से दूर रहना बेहतर होगा। अचानक से आपकी मुसीबतें भी बढ़ सकती हैं। मिथुन राशि, मिथुन राशि के जातकों को वैवाहिक जीवन में समस्याएं आ सकती है। रिश्तों में गलतफहमियां पैदा हो सकती है, अतः आप अपने वैवाहिक जीवन में तालमेल बनाए रखें। अब हम बात करते हैं कर्क राशि की।
कर्क राशि के जातकों को अभी मेहनत व कार्य कुशलता का पूरा फायदा मिलेगा। वह शत्रुओं पर विजय होगी। कानूनी वाद विवाद सुलझ जाएंगे। आर्थिक पक्ष भी सामान्य रहेगा। सिंह राशि, इस राशि के जातकों को संतान संबंधी समस्याएं हो सकती है। वह नौकरी या व्यवसाय से जुड़ी परेशानी भी खड़ी हो सकती है। विरोधियों का सामना भी अचानक करना पड़ सकता है। अब इसके आगे हम बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के जातकों को सुख व शांति में बाधाएं पैदा हो सकती है। मानसिक तनाव बढ़ सकता है। अशुभ समाचार भी आ सकते हैं। अपनी वाणी पर संयम रखें। वो कैरियर संबंधी परेशानियों का भी सामना कर पड़, पड़ सकता है। तुला राशि, पुराने वाद विवाद खत्म होंगे। व किसी भी कार्य को करने के लिए बनाई गई योजना आपकी पूर्ण रूप से सफल होगी। आपका आत्मविश्वास चरम पर होगा। वृश्चिक राशि, संपत्ति से संबंधित वाद विवाद विकराल रूप ले सकते हैं। आर्थिक समस्याएं भी बढ़ सकती है, जिससे वृश्चिक राशि के जातकों को निराशा हो सकती है। किसी भी बड़े निवेश या लेन देन से आप बचें। धनु राशि, इस राशि के जातकों को बहुत ही संयम और धैर्य रखने की आवश्यकता है। अपने पर नियंत्रण रखें व विचारों को संयमित रखें। अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। किसी भी प्रकार के तनाव से अपने आप को दूर रखने की कोशिश करें। मकर राशि, मकर राशि के जातकों को अनावश्यक रूप से समस्या उत्पन्न होगी वह व्यय अधिक हो सकता है। अतः फिजूल खर्ची पर नियंत्रण रखें और अपनी वाणी पर भी संयम रखें। कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातकों को आय संबंधी समस्याएं हो सकती है, लेकिन मेहनत का फल पूरा मिलेगा। पूजा पाठ और धार्मिक कार्यों की ओर इस राशि के जातकों का रुझान बढ़ सकता है, जिससे सकारात्मक कार्य होंगे। स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं अगर है तो वह भी दूर हो सकती है। मीन राशि, इस राशि के जातकों को हर कार्य में बाधाएं तो उत्पन्न होगी, परंतु वह अपनी सूझबूझ, अपनी मेहनत और कार्य कुशलता से सकारात्मक सोच रखते हुए कार्य करने पर उन्हें सफलता मिलेगी। समाज में मान सम्मान की भी बढ़ोतरी होगी। यह था हमारा इस सुर्य ग्रहण का अलग-अलग राशियों पर प्रभाव। अब हम मैं आपसे यह कहना चाहूँगी कि इस सुर्य ग्रहण के 15 दिन बाद यदि आपकी राशि पर अशुभ प्रभाव पड़ता है तो आप उससे बचने के लिए कुछ उपाय करें, जिससे कि उस अशुभ फल का प्रभाव कुछ हद तक कम हो सकता है। आप 15 दिन तक सूर्य को जल में गुड़ डालकर अर्घ दें।
चींटियों को आटा खिलाइए और जब आप स्नान करते हैं तब आप अपने पानी में गंगा जल की कुछ बूंदें डालकर नहाएं और हो सकता है तो आप आटे या गुड़ का भी दान करें, वो ब्राह्मण को भोजन कराएं। यह उपाय करके आप अपनी राशि पर पड़े अशुभ फल के प्रभाव को भी कम कर सकते हैं। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।